हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam Helper में। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे मोस्ट अवेटेड Result जो है आपका KVS JSA का जो एग्ज़ाम हुआ था उसके रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं। पूरी डिटेल में जानकारी दूंगा कि क्यों आपका जो Result है वो अभी तक रुका हुआ था और अब कब तक आने के आपके चांसेस हैं Result के। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से देखिएगा। आपके काफ़ी सारे मैसेज आ रहे थे जो मैं दूसरी वीडियो डालता हूँ कि KVS JSA के बारे में कुछ बोलिए, तो फाइनली मैं आपको बताने वाला हूं कि क्या अपडेट निकल कर आ रही है KVS JSA के एग्जाम को लेकर। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो KVS JSA के एग्जाम जैसे कि आपको मालूम है मार्च में आपका एग्जाम होता है, दिसंबर में आपका फॉर्म निकला था, नवंबर में दिसंबर जनवरी तक भरा भरा गया था और अभी तक उसका जो है Result नहीं निकल के आया है। दो बार टाइपिंग एग्जाम हुआ था, एक बार आपका जो टेक्निकल इशू आया था कुछ स्टूडेंट को उसके कारण, और अभी भी Result नहीं आया है। देखिए तो कब तक आएगा Result हमारा, इतना लेट क्यों हो रहा है, इसके रिगार्डिंग अपडेट है। तो देखिए लास्ट अपडेट जो आपको देखने को मिला था वेबसाइट के ऊपर, जो कि आपका जो रिक्रूटमेंट हुई थी KVS की 2022-23 की, तो वो जो लास्ट अपडेट था वो था 25 जुलाई 2023 का अपडेट, जो कि आपका एएसओ के लिए और एसएसए के लिए था, जिनका 12 और 13 अगस्त को थर्ड राउंड का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना था। क्या होना था? डीवी होना था। ये लास्ट अपडेट थी 25 जुलाई और आज 26 अगस्त हो चुकी है, यानी कि पूरा पूरा एक महीना बीत चुका है ना। 26 अगस्त हो चुका है, पूरा एक महीना बीत चुका है, अभी तक किसी भी प्रकार की कोई अपडेट देखने को नहीं मिली है। अब ये अपडेट क्यों देखने को नहीं मिली है, इसके पीछे का जो रीज़न है वो ये है, ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा transfer order of JSA, SSA, teachers, principals, जितनी भी पोस्टें आपकी KVS के थ्रू रिक्रूट की जाती हैं उनके सभी के ट्रांसफ़र ऑर्डर चल रहे हैं। यानी कि हर साल क्या होता है दोस्तों, आपका nvs हो गया, KVS हो गया, इसमें क्या चलता है, एनुअल ट्रांसफ़र ड्राइव चलती है। क्या चलती है? एनुअल ट्रांसफ़र, ठीक है, एनुअल ट्रांसफ़र ड्राइव। यानी कि हर साल जैसे हर साल एक विंडो ओपन होती है KVS के थ्रू, जिसमें अगर कोई टीचर जैसे मान के चलिए अभी एट ए टाइम ग्वालियर में प्रेजेंट है, उसको दिल्ली जाना है, तो वो अपना जो ये पोर्टल ओपन होगा उसमें फिल कर देगा कि मेरा दिल्ली में ट्रांसफ़र कर दीजिए। तो अगर जगह होगी तो वहाँ पर मिल जाएगी, नहीं तो उसे यहीं पर रखेंगे। तो ये सारी प्रोसेस सभी के लिए चल रही है, JSA, teacher, SSA, steno, है ना, और एएसओ, सबके लिए ये रिक्रूटमेंट जो है अभी चल रही है, ठीक है। इस पर 4 अगस्त को अभी ऑर्डर दिया था और अभी धीरे धीरे मतलब पोर्टल खुला था और अभी इन पर धीरे धीरे ट्रांसफ़र के जो पूरा प्रोसेस है उसको क्लियर किया जा रहा है। तो हो क्या रहा है, जब ये ट्रांसफ़र ऑर्डर चल रहा है तो इससे क्या हुआ कि मान के चलिए आज अगर यहाँ से ग्वालियर से किसी बंदे ने अगर दिल्ली अगर वो चला गया तो ये पोस्ट खाली हो गई, और नहीं गया तो ये पोस्ट वहीं की वहीं भरी। तो इससे क्या हुआ, पोस्ट का डाटा मिलेगा। अभी सबके ट्रांसफ़र ऑर्डर दे दिए जाएंगे, जिससे हमें एक्चुअल डाटा जो KVS को वो पता चल जाएगा कि किस जगह पे कितनी वैकेंसी खाली है, किस मतलब किस स्कूल में कितनी कितनी वैकेंसी खाली है या खाली नहीं है, ये पूरा डाटा उनके पास आएगा।
तब जाके वो जो आपका 2023 की जो रिक्रूटमेंट हुई है उसका अलॉटमेंट करेंगे, तब उनको जाके पोस्टिंग देंगे कि वहाँ पर जगह खाली है। तो ऐसा करिए, ये जितने भी 700 कुछ बच्चे हैं, 702 पोस्टिंग आपकी, 702 पोस्ट को वहाँ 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 दस को वहाँ भेज दी थी, पाँच को वहाँ भेज दी, दो को वहाँ भेज दिए, पूरे डाटा इस तरीके से निकाल के तब वो आपका जो Result है वो जारी करेंगे। ये यही हुआ था nvs के में कि हमारा मतलब सब कुछ प्रोसेस हुआ, डीबी भी हो गया था हमारा दिसंबर में, पर ज्वाइनिंग हमें जाके दी थी, कब दी थी, अक्टूबर में जाके। वो यही प्रोसेस था, एनुअल ट्रांसफर ड्राइव चल रही थी और उन्हें क्योंकि वहाँ से जो हटके जो बंदा है, जैसे जो है, जो भी जितने भी ट्रांसफ़र ऑर्डर होते हैं प्रकार के, वो हटके वहाँ से चला जाएगा तो वहाँ पोस्ट खाली हो जाएगी, तो वहाँ पर भी तो कोई कार्य करने के लिए चाहिए, तो इसलिए वो होल्ड कर देते हैं। तो जैसे ही वो पोस्ट खाली होगी, डाटा आ जाएगा उनके पास, तो वो ऑर्डर जारी कर देंगे कि जाइए आपको वहाँ पर रिक्रूट किया जाता है। तो इस वजह से जो है आपका जो Result है वो इतना लेट हो रहा है। तो ये प्रोसेस अभी ऑलमोस्ट अपने कंप्लीशन पे है। तो आप मान के चलिए कि आपको सितंबर के मंथ में हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई यहाँ पर अपडेट देखने को मिलेगी। मैं एक्चुअल तो नहीं बता सकता ये कब आएगी, बट सितंबर के मंथ में कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई अपडेट जरूर मिलेगी डीवी के रिगार्डिंग कि आपका इस दिन डीवी है और Result आपका आ चुका है, ठीक है। तो वेट कीजिए, जैसे ही अपडेट आएगी मैं बता दूंगा। कारण क्या था मैंने बता दिया, ये था कारण एनुअल ट्रांसफर ड्राइव, इस वजह से थोड़ा आपका डिले चल रहा था। आप पूछ रहे थे ना क्यों इतना डिले क्यों हो रहा है, क्या पोस्टपोन्ड हो गई भर्ती होता है, ऐसा कुछ नहीं है। ये ट्रांसफर ड्राइव चल रहा था जिससे एक डाटा कलेक्ट किया जा सके कहाँ कहाँ वैकेंसी खाली है, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर देना इसी तरह की मोर अपडेट्स के लिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।